Hello everyone, welcome to a new video on ArcGIS. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि जो पिछले वीडियो में हमने इंटरपोलेशन किया था, तो इंटरपोलेट करके जो Raster Surface क्रिएट की थी, तो उस सरफेस में कुछ इम्परफेक्शन होते हैं, कुछ एरर होती है, क्योंकि उसमें कुछ जो है वो वैल्यू अब्रप्ट वैल्यू आती है। तो इम्परफेक्शन कैसे रिमूव कर जाए किया जाए या उसको कैसे फिल किया जाए, तो ये हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। उसके अलावा फिर हम सीखेंगे कि जो कटिंग और फिलिंग का जो वॉल्यूम होता है, किसी दो सरफेस के बीच में क्या डिफरेंस है, कितना वॉल्यूम का डिफरेंस है, वो कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, ये चीज़ आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो अगर आपने पीछे की वीडियो नहीं देखे हैं तो आप जाके पीछे की वीडियो जरूर देखें। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो Contour की लेयर है इसको मैं ऑफ कर देता हूँ, और ये जो क्रिंगिंग वाली शेप फाइल है, Raster Surface फाइल है, तो इसको मैं सिंबोलॉजी में जाके इसकी जो वैल्यू है उसको मैं स्ट्रेस कर लेता हूँ। क्लासीफाइड में क्या रहता है, ये रेंज रहती है एक, और स्ट्रेस में ये रहता है सिर्फ हाई टू लो वैल्यू रहती है। तो हाई टू लो कर लेता हूँ और यूज़ ये कर लेता हूँ, अप्लाई, ओके। तो इसमें अभी जैसे इम्परफेक्शन है उसको रिमूव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए सबसे पहले तो आर्क टूल पे जाना है और इस पर इसमें आपको जाना है स्पेशियल एनालिसिस पे, हाइड्रोलॉजी, और इसके अंदर जो फिल टूल है फिर डबल क्लिक करना है आपको। इसमें जो वैल्यू आएगी इसमें इनपुट सरफेस रास्टर, तो सरफेस रास्टर में ये देना है क्रीनिंग शेप फाइल, और आउटपुट फोल्डर में सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैं इसका नाम दे देता हूँ डी एम फील्ड, और इसको ओके पे क्लिक कर देना है। तो आप देख रहे हो नीचे फिल का प्रोसेस चल रहा है, ये प्रोसेस कंप्लीट हो गया और आप देख रहे हो कि फिल हो गया है ये। तो मैं इसकी वैल्यू भी मैं उसी तरह से चेंज कर लेता हूँ।
इसमें जो आप देख रहे हो जो लो है वन नाइन्टी थ्री ये यहाँ का लेवल है, और हाई जो रेंज है वन फाइव थ्री वन है, तो इस तक की रेंज है। तो इसमें क्या डिफरेंस है आप देख सकते हो विजुअली। तो विजुअल डिफरेंस तो आपको यहाँ से दिख जाएगा, डिफरेंस दिख रहा होगा, लेकिन ये तो विजुअल डिफरेंस है। अगर आपको ये डिफरेंस अब देखना है कि इसमें वैल्यू में कितना सेफ फाइल है, मतलब जो सरफेस है उसमें कितना डिफरेंस आया, कितना वॉल्यूम का इसमें फिलिंग हुआ है, क्योंकि एक्चुअली ये फिल करता है, जो फिल का है तो फिलिंग ही आएगा, इसमें कटिंग की कोई वैल्यू नहीं आएगी। तो इसमें कितनी आएगी वो कैसे चेक करें, तो उसके लिए वही करना है, वापस से आर्क टूल बॉक्स में जाना है और इसमें जाना है जो थ्री डी एनालिस्ट टूल है, थ्री डी एनालिस्ट टूल, उसमें टूल पे क्लिक करना है और उसमें Raster Surface होगा, इस पर क्लिक करना है। इसमें कंटूर, कंटूर के नीचे आपको यहाँ कट फिल का ऑप्शन दिखेगा, तो इसी ऑप्शन पे आपको डबल क्लिक करना है। और इसमें ये पूछ रहा है कि input before raster file surface, तो बिफोर Raster Surface कौन सा था अपना, तो बिफोर ये था क्रीमिंग शेप फाइल, और आफ्टर कौन सा हुआ फिल के बाद, तो फिल के बाद ये हो गया डीएम फील्ड, ठीक है। और सिंपली आपको ओके कर देना। आउटपुट रास्टर अगर आपको फोल्डर सेलेक्ट करना था तो आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैं इसको सिंपली वैसे रखता हूँ, या मैं इसको चेंज भी कर लेता हूँ, नाम देता हूँ फिलिंग फिल वॉल्यूम, और इसको आप ओके कर दीजिए। Then cut fill जो प्रोसेस है वो आपका नीचे प्रोसेस हो रहा है, इन प्रोग्रेस है। और ये आप देख रहे हो कि ये जो रेड कलर का एरिया है ये नेट गेन है, यानी कि फिलिंग का है, और ये जो ब्राउन कलर है ये आपका अनचेंज है, और इसके अलावा जो ब्लू कलर है वो नेट लॉस है। तो इसमें नेट लॉस तो कुछ होगा नहीं, क्योंकि ये फिल ही किया है इसने, जो फिल का होता है वो फिल करता है, मतलब जो इनपरफेक्शन होती है छोटे मोटे उसको फिल कर देता है, स्मूथ कर देता है। तो इसका आपको वॉल्यूम देखना है तो आप एट्रीब्यूट देख सकते हो। अब देख रहे हो इसमें जीरो वैल्यू वाला इतनी काउंट है, इतने नंबर जो है उसका एक का डिफरेंस है लेवल का, और इसका वॉल्यूम नियर टू जीरो है क्योंकि उसके एरिया बहुत कम है। तो इसी तरह से लेवल डिफरेंस है जो उस हिसाब से है। तो यहाँ पे देखो आप इतने लेवल डिफरेंस, एक दो सौ चार वाला है जिस, जिसमें एक वैल्यू है, एक काउंट है, और उसका उसका भी वॉल्यूम जीरो है। तो बहुत सारे वॉल्यूम है वो जीरो के अप्रोक्स है। बाकी ये चेंजेस है कुछ, तो आप ऐसे सेलेक्ट करके देख सकते हो कि यहाँ का एरिया है।
इसमें तीन का डिफरेंस है। जो ज़्यादा डिफरेंस ये काउंट है सिक्सटी सिक्स वाले, तो ये ज़्यादा वाला ये ये एरिया है। इसी तरह से आप चेक कर सकते हो इसको। उसके अलावा अगर आपको कटिंग फिलिंग का एरिया देखना है एग्जाम्पल के लिए, तो आप जो क्रिंगिंग और ये I D W shape file है, इस दोनों को कंपेयर करके देख सकते हो। उसके लिए वापस अपन वहीं चलते हैं, कट फिल का ऑप्शन पे जाते हैं, इस पर क्लिक करते हैं और बिफोर में अपन I D W shape file दे देते हैं और आफ्टर में क्रिंगिंग शेप फाइल दे देते हैं और इसका डिफरेंस का वैसे रहने देते हैं और ओके कर देते हैं। तो आपको पता चलेगा कि कौन सा एरिया कटिंग का है और कौन सा फिलिंग का। ये डिफरेंस जनरेट हो गया। आप देख रहे हो कुछ रेड कलर है, रेड कलर तो नेट गेन है यानी कि ये फिल है, और नेट लॉस जो कटिंग का है ये नेट लॉस का है। तो इस तरह से आप कटिंग फिलिंग का जो एरिया है वो कैलकुलेट कर सकते हो। उसके अलावा अगर आपको, मैं इसको अभी रिमूव कर देता हूँ। उसके अलावा जो आपका फिल का वॉल्यूम है वो आप वैसे भी निकाल सकते हो। इसमें आपको मैथ अलजेब्रा में जाना है, spatial analysis tool, raster calculator आपको देखना है, मैप अलजेब्रा और इसके अंदर रास्टर कैलकुलेटर। तो इस रास्टर कैलकुलेटर पे आपको क्लिक करना है और इसमें दो जो सरफेस है उसका आपको अगर डिफरेंस निकालना है तो डबल क्लिक किया आपको, और इसमें आपको क्या करना है, आपका ये डीएम फील्ड है और आपको सिंपली माइनस इसमें एक एक्सप्रेशन आपको लगाना है और ये क्रिंगिंग शेप फाइल है, ठीक है। और आपको सिंपली इस पर ओके क्लिक कर देना है।
तो ये जो जिस तरह से कट फिल का वैल्यू वैल्यू निकाला है उसी तरह से ये जो कैलकुलेटर है रास्टर कैलकुलेटर, ये भी इसी तरह से वर्क कर सक करता है। तो आप किसी भी मेथड से निकाल सकते हो। ये आप देख रहे हो कि ये भी उसी तरह से वर्क करता है। ये आप देख रहे हो इसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं आ रहा है, सेम वैसे ही आ रहा है। और इसमें आपको फिर कैलकुलेट करने के लिए ये रास्टर होता है, तो इसमें आपको एट्रीब्यूट नहीं दिखेगी क्योंकि इसकी जो वैल्यू है ये वैल्यू डेसिमल में है। तो इसको आपको अगर इसकी वॉल्यूम आपको कैलकुलेट करना है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको डाटा मैनेजमेंट टूल्स में जाना पड़ेगा और डाटा मैनेजमेंट टूल्स के अंदर आपको रास्टर को रास्टर पे रास्टर सर्च करना है यहाँ पे। और रास्टर पे आपको क्लिक करने के बाद आपको इसमें दिख जाएगा जो रास्टर डाटा सेट है, इस पर क्लिक करना है और इसमें कॉपी टू रास्टर करना है। इनपुट रास्टर में आपको वही दे देना है रास्टर कैलकुलेटर का, और आपको इसको आउटपुट का आपको वैसे रखना है, इसको वैसे रखना है। और जो पिक्सल टाइप है इसमें आपको एट बिट सेंड कर दीजिए और इसको सिंपली ओके कर दीजिए। तो कॉपी रास्टर जो टूल है वो वर्क कर रहा है। तो आप इस तरह से भी निकाल सकते हो, मतलब वैसे भी निकाल सकते हो और ऐसे भी निकाल सकते हो, आपके पास दोनों मेथड है। तो ये अभी जो आप देख रहे हो कि डेसिमल वैल्यू नहीं है और इसको आप राइट क्लिक करोगे यहाँ एट्रीब्यूट नहीं आ रहा है, लेकिन आपको इस पर क्लिक करना है सिंपली और इसकी प्रॉपर्टी में जाना है, सिम्बोलॉजी में जाना है आपको और इसकी यूनिक वैल्यू करनी है और इसमें यस कर देना है। तो उसके बाद आप देखोगे कि इसमें आप ओपन एट्रीब्यूट कर सकते हो और इसमें आप देख रहे हो कि जो जीरो वैल्यू वाले इतने काउंट है, वन वाले इतने काउंट है। तो इस तरह से आपको अगर इसमें एरिया कैलकुलेट करना है तो आप इसमें एक एरिया का और फील्ड ऐड कर सकते हो यहाँ से जाके। या आपको फील्ड इसमें आपको ऐड करनी है एक, और उसके बाद आप इसमें ज्योमेट्री कैलकुलेट कर सकते हो। आपको जस्ट एक्सप्रेशन देनी है, जो काउंट है उससे आपको ये वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देना है और उसको हंड्रेड इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको वॉल्यूम इसमें आपके आ जाएगा स्क्वायर मीटर में।
इसको मैं अभी रिमूव कर देता हूँ, रास्टर कैलकुलेटर फाइल को भी रिमूव कर देता हूँ। तो आप दोनों तरह से निकाल सकते हो, फिल वॉल्यूम से आप डायरेक्टली निकाल सकते हो और दूसरा आप जो अलजेब्रा में रास्टर कैलकुलेटर है उसको यूज़ करके और उसके बाद आपको रास्टर कॉपी करके आप वैसे भी यूज़ कर सकते हो। अगर कहीं पे इसकी ज़रूरत पड़े आपको तो इसकी भी आप यूज़ कर सकते हो। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, और जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है उसमें हम जो हाइड्रोलॉजिकल टूल है जैसे एक्यूमुलेशन, फ्लो एक्यूमुलेशन और फ्लो डायरेक्शन, वो सीखने वाले हैं। तो आप वो वीडियो भी ज़रूर देखिए और आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट किया कीजिए। और उसके अलावा आपको अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इसी तरह से वीडियोस, अपडेटेड वीडियो लाते रहते हैं और भी बहुत सारे जो टेक्निकल सॉफ्टवेयर्स हैं उससे रिलेटेड वीडियो बहुत आने वाले हैं। तो आप अपडेटेड रहे, स्टे ट्यून्ड रहे। So friends, thank you so much for watching and stay tuned for more updates.